हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ओल मिल को साड़े 13 लाकी चपट लगाने वाला आरोपी गिरफता जोदपूर में भीतरी शेर में सीवाची गेट इलाके में राम रुशी अश्रम रोड पस्तित एक कमपणी में काम करने वारे सेल्समेन ने माल सप्लाइ करने के बाद पार्टियों से पेमेंट लेकर कमपणी की खाते में चमा करवाने के बज़ाए हडप लिए कई मेनों तक चल रहे इस धांदली का खुलासा हुआ तब आरोपी ने खुद की गलती भी स्विकार की लेकिन गेराई में जाने के बाद कमपणी प्रबंधन को पता चला की शातिर सेल्समें तकरीबन साड़ी तेरा लाक रुपे से जादा की रकम का गबन कर चुका है इस संबन में प्रताब नगठ थाने में गज़ साथ मार्श को केस दर्ज हुआ था पुलिस ने आरोपी चांद पर फुलेराव पार्क के पास रहने वाले प्रमत कुमा पूरोही को गिरफतार कर तीन दीन के रिमान पर लिया है प्रताब नगठ थाने के ऐसे मुल सिंग ने बताया कि सीवाची गेट रामरुशे आश्रमपस्तित विश्नु ओईल मिल के निर्देशक हेमन्त निहलानी की ओर से कोट में पेश इस्तगासा के आदार पर प्रकरन दर्श किया गया था इसने बताया गया है कि उनकी फारम में आटा, बेसन, किराना का सामाद इत्यादी का होलसिल कारोबार है हेमन्त ने प्रदेश के अन्य जिल्लों, उदैपूर, विकानेर, पालिये, अजमेर, दुंगर, पुल, बिल्वाडा व विजय नगर में मार्केटिंग के लिए प्रमत कुमा पुरोईत को सेल्समेन के रुप में रखा था पुरोईत ने मुख्यता, ब्यावर, अजमेर्व, विकानेर में कई पार्टियों को माल सप्लाई कराया लेकिन इन में से किसी पार्टियों से पेमेंट खुट के सेविंग अकाउन में तो किसी से बिल्परी हस्ता अक्षर कर रोकर्ट रुपे ले लिए लेकिन यह राशी क कमपनी के खाते में जमा नहीं करवाई जोदपूर से जागरुट टीवी की रिपोर्ट